गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आपने इंट्रोडक्शन देख लिया होगा pair of linear equation in two variable, बराबर। तो अब इसमें जो है हम एक्सरसाइज 3.1 शुरू करेंगे, है ना। तो इसमें क्वेश्चन नंबर 1 है, Aftab tells his daughter 7 year ago I was 7 time as old as you were then, बराबर। Also 3 year from now I shall be 3 time as old as you will be. Is not this interesting? Represent this situation, uh, algebraically and graphically, बराबर। तो इसमें क्या दिया है, देखो हमने ये सम बेटा बहुत बार पढ़े हुए हैं और इसमें हमको कंफ्यूजन भी इतना ही हो जाता है, इसलिए हमेशा सम समझो। इसमें क्या दो बात बोली, 7 ईयर अगो और 3 ईयर फ्रॉम नाउ, बराबर। तो ये दो चीज़ जो है हमको आइडेंटिफाई करनी पड़ेगी, है ना। तो सम पढ़ने के बाद जो मेन बात बोली उसके नीचे अंडरलाइन कर लो, इसलिए आपका कुछ भी गड़बड़ ना हो। 7 year ago and 3 year from now, बराबर। 7 ईयर या अगो यानी 7 साल पहले और 3 ईयर फ्रॉम नाउ यानी अभी के 3 ईयर, अभी के 3 ईयर लेना है, बराबर ना। 3 ईयर फ्रॉम नाउ है ना, अभी के 3 ईयर नाउ, बराबर ना। हाँ, तो अब इसमें जो है हमको आफ्ताब की एज क्या माननी है, एक्स। ऐसी जब भी कोई भी सम आते हैं तो हम एक्स और वाई अज्यूम कर लेंगे, बराबर। तो हमने आफ्ताब की एज एक्स मानी और उसकी डॉटर की एज वाई मानी, बराबर। अब यहाँ 7 साल पहले की बात हो रही है तो हम ऐसे लिख सकते हैं कि एक्स प्लस सेवन और वाई प्लस सेवन, बराबर ना, क्योंकि आफ्ताब जो है वो एक्स है और डॉटर जो है वो वाई है, तो हमने x minus seven y minus seven ये हम लिख सकते हैं बेटा, है ना। तो अब इसमें हम ऐसे इक्वेशन बना सकते हैं कि x minus seven equal to seven bracket y minus seven bracket बंद, therefore x minus seven equal to, अब ये जो है इसको हम खोल लेते हैं, सेवन वाई, सेवन का मल्टीप्लाई वाई से हुआ तो सेवन, सेवन वाई हुआ, सेवन सेवन ज़ा तो ये minus forty nine, therefore x minus seven y बराबर प्लस फोर्टी टू। अब फोर्टी टू कैसे आया बेटा, तो ये 49 में से ये सेवन माइनस हुआ, ये जो है पूरा टर्म एक्स, ये, ये वाला जो पूरा टर्म है वो हमको डिटेल में बताना रहता है, बराबर ना। तो ये डिटेल में बताने के बाद 49 माइनस सेवन होगा तो ये क्या होगा 42, है ना। देखो मैंने यहाँ बताया हुआ है, x plus seven equal to seven y minus forty nine, x plus seven y equal to seven minus forty nine, x minus seven y equal to minus forty two, है ना। और x minus seven y plus forty two, कैसे प्लस फोर्टी टू हुआ कि ये इक्वल टू के इस साइड आया, बराबर ना, और ये इक्वल टू ज़ीरो।
तो ये जो है हमारी फर्स्ट, फर्स्ट इक्वेशन बनी, बराबर। तो फर्स्ट इक्वेशन हमारी क्या बनी, ये वाली x minus seven y plus forty two equal to zero, ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन बनी। Similarly 3 year from now the age of Aftab will be x plus 3 year and the age of his daughter will be y plus 3 year, बराबर। तो हम इसको भी सिंपली ऐसे सोल्व कर सकते हैं। So the according to the given data x plus 3 equal to 3 bracket y plus 3 bracket बंद, therefore x plus 3 equal to three y, three three ज़ा नाइन, बराबर ना। Therefore x minus three y minus six equal to zero, ये हमारी सेकेंड इक्वेशन बनी, बराबर। अब इसमें आपको क्या बात ध्यान रखनी पड़ेगी, इसमें आपको ईयर लिखना भूलना नहीं है। ईयर लिखना भूले आप तो आपके मार्क्स जो है वो कट जाएँगे। Thus the equation x minus seven y plus forty two equal to zero and x minus three y minus six equal to zero represent the given situation algebraically, है ना। अब ये जो हमने एल्जेब्रिकली को सिचुएशन तो दे दी, बता दिया, अब हमको जो है ग्राफिकल भी बताना है। तो अब ग्राफ पे हम कैसे प्लॉट करेंगे अब वो भी हम देख लेते हैं, बराबर। तो अब हमको जो है बेटा इसमें, अ, ग्राफिकली भी हमको इक्वेशन जो है, अ, इक्वेशन की सिचुएशन निकालनी पड़ेगी, बराबर। तो अब हमारे पास देखो पहली, पहली हमारी इक्वेशन क्या मिली हमको, x minus seven y plus forty two equal to zero, बराबर ना। ये जो है थी इक्वल टू ज़ीरो, ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन थी, बराबर। अब इस फर्स्ट इक्वेशन में मैं x की वैल्यू ज़ीरो रखूँ, बराबर, यानी इसको मैं ऐसे लिख सकती हूँ कि y equal to forty two plus x upon में सेवन, बराबर। तो that is y equal to forty two plus zero upon में सेवन, तो सेवन वन ज़ा सेवन और सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, तो सिक्स में ज़ीरो प्लस करेंगे तो आंसर सिक्स मिलेगा हमको। तो y की पहली वैल्यू, फर्स्ट वैल्यू क्या मिली हमको, सिक्स, बराबर। अब हमको दूसरी वैल्यू भी ढूंढनी पड़ेगी, है ना। यानी जब हम ग्राफ बनाते हैं बेटा तो आपको पता होगी ये बात कि हम हमेशा ऐसे लिखते हैं एक्स वाई, तो फर्स्ट वैल्यू मैंने ज़ीरो ली तो मुझे y की वैल्यू क्या मिली, सिक्स, बराबर। यदि मैंने x की वैल्यू ज़ीरो ली तो मुझे y की वैल्यू छः मिली, है ना। और अब मैं x की वैल्यू थर्टी फाइव लूँ कितनी लूँ? थर्टी फाइव तो मुझे y की वैल्यू मिलेगी, बराबर? तो मैंने क्या करा कि y equal to forty two plus thirty five क्यों थर्टी फाइव की मैंने यहाँ x की वैल्यू क्या मानी है? थर्टी फाइव क्या मानी है? थर्टी फाइव तो forty two plus thirty five upon में सेवन तो y equal to forty two plus thirty five क्या हुआ? सेवेंटी सेवन तो सेवेंटी सेवन अपॉन में सेवन सेवन वन ज़ा सेवन सेवन इलेवन ज़ा सेवेंटी सेवन तो y की वैल्यू मुझे यहाँ क्या मिली? इलेवन तो दूसरी वैल्यू मुझे क्या मिली? पहले इक्वेशन के लिए इलेवन अब देखो यहाँ जो है हमको क्या ध्यान में रखना है कि पॉइंट में आंसर नहीं आना चाहिए। बराबर? पॉइंट में आंसर आया तो क्या होगा आपको ग्राफ में प्लॉट करने में दिक्कत आएगी बेटा। इसलिए हमको बने तब तक जो है सिंपल विदाउट पॉइंट वाले ही आंसर लेना है ना? इसलिए मैंने यहाँ थर्टी फाइव लिया। देखो थर्टी फाइव की जगह मैं कुछ और लेती, बराबर? तो मेरा आंसर पॉइंट में आ जाता। पर forty two plus thirty five seventy seven होता है तो ये जो है इलेवन टाइम आ जाता है। तो मुझे एक विदाउट पॉइंट वाली पॉइंट वाला आंसर मिला। तो फ़र्स्ट इक्वेशन के लिए फ़र्स्ट इक्वेशन के लिए x की वैल्यू क्या है? ज़ीरो और थर्टी फाइव और y की वैल्यू सिक्स और इलेवन। अब सेम टू सेम ऐसा हम सेकेंड इक्वेशन में भी कर सकते हैं, बराबर? सेकेंड इक्वेशन हमारी क्या है भाई? तो सेकेंड इक्वेशन जो है हमारी वो है x minus three y minus six equal to zero. तो अगेन जो है हम x की वैल्यू ज़ीरो मान लेते हैं, है ना? अब ये जो है दूसरा मैं आपको सॉल्व करके नहीं बताती हूँ। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि फर्स्ट इक्वेशन में हमने ऐसा प्लॉट करा तो सेकंड में भी सेम टू सेम हो जाएगा, है ना? तो अगेन आपको पता पड़ जाएगी भाई कि देखो ऐसा हो तो मैं एक आपको बता देती हूँ। सेकेंड सेकेंड इक्वेशन ले लेते हैं। तो ये क्या है? X minus three y minus six equal to zero. ये हमारी सेकेंड इक्वेशन मिली थी हमको, बराबर? अब इसमें हम क्या करेंगे? एक्स एक्स की वैल्यू क्या मानते हैं? सपोज एक्स की वैल्यू ज़ीरो है तो हम ऐसे लिख सकते हैं y equal to x minus six upon में थ्री। तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा, तो ये क्या हमको आंसर मिला? एक्स की वैल्यू क्या मिली? माइनस टू। क्या मिली? माइनस टू। तो ऐसे जो है हम दूसरी वैल्यू भी निकाल सकते हैं बेटा, निकाल सकते हैं ना? तो आप जो है दूसरी वैल्यू भी अपनी तरह से निकालो, कोई भी नंबर रखकर, बराबर ना? ये दो वैल्यू हमको मिल गई। अभी आपको ग्राफ जो है वो आपको बनाना आता है, बराबर? ग्राफ में ये नाइन्थ स्टैंडर्ड में हम, हमने डिटेल में पढ़ा हुआ है। अब जो देखो ये ग्राफ में हम कैसे भाई वैल्यू ये प्लॉट करेंगे, तो ये भी आपको पता है कि हमारी पहली वैल्यू आई एक्स की पहली वैल्यू क्या आई थी? तो एक्स की पहली वैल्यू ज़ीरो और वाई सिक्स। तो देखो ये हमने ऐसे प्लॉट करा, ये ज़ीरो और यहाँ पे सिक्स, तो हमने ये ऐसे और ऐसे लिया, ये एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस है ना, ऐसे करा तो ये आई, ये जो है आपको अच्छे से मिल जाएगा, बराबर ना बेटा। और आपने जो है ये चीज़ नाइन्थ में बहुत अच्छे से पढ़ी है, इसलिए प्लॉटिंग जो है ग्राफ पर वो तो आपको एकदम अच्छे से आती होगी, बराबर ना। आपको क्या है, क्या ध्यान रखना है कि इक्वेशंस जो है वो व्यवस्थित आनी चाहिए। इस टाइप के क्वेश्चन में जो है हमारी इक्वेशन बराबर बननी चाहिए और क्वेश्चन बराबर समझ में आना चाहिए, तो जो है आपको इजी पड़ेगा, बराबर बेटा। तो ये जो था 3.1 का क्वेश्चन नंबर वन पूरा हुआ और आई थिंक आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो आप क्वेश्चन टू थ्री जो है अपने मन से ट्राई करो और मुझे बताओ। और बच्चे वीडियो नहीं देख रहे तो प्लीज़ वीडियो देखो, इसलिए आपको ये इजीली समझ में आ जाए, बराबर ना। टू और थ्री जो है आपको लेसन में मैं दे रही हूँ, आपको ही सॉल्व करना है। तो ये हमारा 3.1 का क्वेश्चन नंबर वन पूरा हुआ।